हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज मैंने बनाया था बहुत ही डिफरेंट नाश्ता, क्योंकि एक जैसा नाश्ता खाते खाते हम अक्सर बोर हो जाते हैं तो उसके लिए मैंने ट्राई किया था कि घर के ही सामान से कैसे थोड़ा सा डिफरेंट यूनिक नाश्ता बनाया जाए, जिससे सबको अच्छा लगे खाने में। तो मैंने सबसे पहले क्या किया था, चावल को चार घंटे के लिए भिगो दिया था और मिक्सर ग्राइंडर में से अदरक और मिर्चा के साथ पीस लिया था। हल्का हल्का पानी देके हम पीस लेंगे, ज़्यादा पतला और ज़्यादा मोटा नहीं करना है। ये देखिए, इस तरीके से हमको कंसिस्टेंसी रखना पड़ता है ताकि ज़्यादा मोटा और ज़्यादा पतला ना हो। अब मैंने चावल को दूसरे कंटेनर में डाल दिया है और उसी जार में मैंने सूजी, दही, नमक और पानी देकर एक पेस्ट रेडी कर लिया है। इस पेस्ट को भी हम इसी जार में रख देंगे और अच्छी तरीके से हम थोड़ा सा मिला लेंगे ताकि हमारा जो ये सूजी है इसमें मिला हुआ है तो वो थोड़ा देर के लिए फूल जाए। तब तक हम बना लेते हैं चटनी। चटनी के लिए मैंने यहाँ पर डाला है कढ़ाई में सरसों का तेल, जीरा, प्याज, मिर्चा और यहाँ पर मैंने लिया है चना दाल, कच्चा चना दाल, उसको मैंने धो लिया है, धो के मैंने यहाँ पर डाल दिया है और इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। और मैंने थोड़ा लहसुन भी दिया, थोड़ा अदरक भी दिया है। अच्छी तरीके से इस तरीके से हमें फ्राई करना है, ज़्यादा लाल फ्राई नहीं करना है, हाफ फ्राई करना है। जब इसका सौंधी सौंधी खुशबू आएगा तब तक हमें फ्राई करना है, इसलिए आँच को हम धीमा रखेंगे। यहाँ पर मैंने डाला है ढेर सारा करी पत्ता। तो ये जो चटनी है बेसिकली साउथ इंडियन डिश के लिए बनती है, बहुत टेस्टी और यम्मी बनती है। आप इसको किसी भी साउथ इंडियन डिश के साथ खा सकते हो, अदरवाइज ऐसे भी किसी चीज़ के साथ खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी बनती है। अब मैंने इसको थोड़ा सा रेड ब्राउन, ज़्यादा ब्राउनिश नहीं हुआ आप देख रहे हैं, थोड़ा सा हल्का ब्राउन हो गया है बस। अब इसमें हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ कर देंगे और यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि हमारा चना दाल थोड़ी देर के बाद फूल जाए। और उसी जार में मैंने लिया है यहाँ पर नारियल, नमक और इमली पानी, इसका भी हम एक पेस्ट बना लेंगे। इमली पानी आप, इमली आप अपने अनुसार ले लीजिए, कम ज़्यादा जितना भी लेना है। तो इसका हम एक पेस्ट बना लेंगे। और अब जो मैंने ये चावल का पेस्ट बनाया था, चावल और सूजी का, इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा इनो। इनो एक पैकेट मैंने डाला है, आप चाहो तो baking powder, bake, baking powder sorry baking powder और बेकिंग सोडा भी आप थोड़ा सा डाल दीजिएगा। और मैंने इसीलिए यूनो, यूनो, इनो का यूज़ किया है। और यहाँ पर फिर मैंने डाल दिया थोड़ा सा तेल। तेल डालने के बाद मैंने, मैं इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। कंटेनर में डाला है मैंने यहाँ पर तेल, तेल से मैंने इसको ग्रीस कर लिया है और जो मैंने चावल का पेस्ट बनाया था वो मैं इस कंटेनर में डाल दूंगी। ये देखिए, इस तरीके से डाल देना है।
जैसे हम केक बनाते हैं ना, उस तरीके से बन, डाल देंगे। और इसको मैंने यहाँ पर मोमो कंटेनर में चढ़ा दिया है। आप चाहो तो इसको कढ़ाई में भी बैठा सकते हो। तो मैंने यहाँ पर मोमो कंटेनर में भी बैठाया है और बॉईल कर दिया है। नीचे पानी देकर इसको बॉईल कर देना है ताकि हमारा जो केक है अच्छी तरीके से बन जाए। केक तब तक बॉईल हो रहा है। यहाँ पर मैं चटनी को, जो चना दाल मैंने भिगो कर रखा था, उसको मैंने यहाँ पर पीस लिया है। ये देखिए, इस तरीके से पीस लेना है। और देखिए कितना मतलब टेस्टी और यम्मी बनता है। यहाँ पर आप थोड़ा सा चीनी भी डाल देंगे तो भी बहुत अच्छा रहेगा। अब मैंने जार से चटनी को निकाल दिया है। जो मैंने मो, मोमो स्टैंड में बनाया था केक केक के ऊपर हम थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर छिड़क दिए हैं बस कलर के लिए। अब हम बनाएँगे तड़का। तड़का के लिए मैंने यहाँ पर लिया सरसों का तेल और यहाँ पर मैंने डाला है सरसों, जीरा, मिर्चा और करी पत्ता देकर इसका तड़का रेडी करेंगे। करी पत्ता आप जितना ज़्यादा दोगे आपका ये चटनी उतना ही टेस्टी होगा। आप ये चटनी को स्टोर कर सकते हो दो दिन तक के लिए। बहुत ही यम्मी लगती है फ्रिज में। ये देखिए, तड़का अब हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसमें चटनी में डाल देंगे। डाल के हम इसको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, अब हम क्या करेंगे, प्लेट सर्व कर देंगे। तो मैंने एक प्लेट लिया है। प्लेट में यहाँ पर मैंने रखा हुआ है चटनी और जो केक बनाया था वो केक को हम अच्छी तरीके, केक को हम अच्छी तरीके से ट्राई कर लेंगे कि केक हमारा हुआ है कि नहीं। तो केक हमारा अब हो चुका है। ये देखिए कितना फ्लफी सा केक बन चुका है। अब हम इसको पीसेस में काट लेंगे। तो आप चाहो तो चाकू में तेल लगा के काटना तो अच्छा से पीसेस कटेगा और ठंडा होने के बाद काटिएगा तो वो अच्छी तरीके से कट जाएगा। बस इसको हम प्लेट में सर्व कर दिए हैं। तो आप देख रहे हैं बहुत ही टेस्टी यूनिक सा नाश्ता है ये और बहुत झटपट बन जाती है। ये देखिए कितना फ्लफी बना है और ये बहुत ही हेल्दी होता है ये नाश्ता। तो आप लोग भी घर में ट्राई करिए। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं हम आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.